हलो फ्रेंड्स आज हम बनाएंगे प्याज और भिंडी का जटपड बनने वाली सब्जी तो इसके लिए हमने भिंडी प्याज को काट लिया है कराही रख दिया है गैस पर तेल डाल दिया है जीरा डाल लिया है हरी मिर्ष डाल लिया है प्याज को डाल लेंगे इसको हलका लाल होने तक भून लेंगे यह हमारा प्याज लाल हो चुका है अब इसे हम निकाल लेंगे सभी प्याज को निकाल लिया है इस क्राई में हम थोड़ते डालेंगे जीरे डालेंगे जीरा गरम होने के बाद बिंडी काटके राकिते जो डाल लेंगे बिंडी को अच्छे से हम भून लेंगे केस को हमको मेडियम रखना है नमक डालेंगे स्वादनसर हल्ली पाउडर काली मिर्श पाउडर और सबजी मसाला डालेंगे एवरिस्ट का सबजी मसाला एक चमच हमने डाल दिया है डालके हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे मसाले को अब इसमें हम प्याज जो भून के निकाल लिए थे उसको भी डालके इसमें मिक्स कर लेंगे हम इसमें एक चमच लाल मिर्श डाल रहे हैं अब इसको हम ढख के पकाएंगे लोग फिलेंप पकाएंगे पांच मिड़ तक पांच मिड़ बाद चेक करेंगे भिंडिय भी पका नहीं है तो इसको ढख देंगे भी दो तिन मिड़ चेक करेंगे बाद यह देखिए भिंडिय हमारा पक चुका है तो इसको हम बन कर लेंगे निम्बू लिये हैं आधा फड़ी इसका रज हम निकाल लेंगे इसमें इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे के बाद हम इसे प्लेट में निकाल लेंगे बिंडिय और प्याज का सबजी बनके रेडी हो गया कर रेंगे